जय हिंद दोस्तों, Photon Learning यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे कि भारत पर कौन-कौन से विदेशी आक्रमण हुए थे। इससे पहले हमने पढ़ा था कि जो मगध था, मगध के ऊपर किन-किन राजवंशों ने शासन किया था। टोटल सात राजवंशों ने वहां पे शासन किया था। हमने हर एक के बारे में बिल्कुल डिटेल में पढ़ा है। आप इससे पुरानी वीडियो हमारे प्लेलिस्ट के अंदर जाके चेक कर सकते हैं। आज हम डिस्कस करेंगे कि कौन से विदेशी आक्रमण हुए थे, क्योंकि दोस्तों मगध मौर्यों के बाद मतलब छोटे-छोटे टुकड़ों में बिखर गया था। हमने पीछे पीछे पढ़ा कि सातवाहन वंश था एक, जो लास्ट में हमने डिस्कस किया। गौतमी पुत्र शातकर्णी के बारे में हमने वहां पे डिस्कस किया था। तो सारे के सारे जो राजवंश थे हमने एक एक को बिल्कुल डिटेल में पढ़ा है। उसके बाद क्या हुआ कि जो भारत का जो एरिया था उसके बाहर से आके लोग आक्रमण करने लगे। उन्हीं के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इंडो ग्रीक्स के बारे में, शकों के बारे में और कुषाण जो कि काफी इंपॉर्टेंट है इसके बारे में। यहाँ से दोस्तों काफी क्वेश्चन बनते हैं, तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है ये वीडियो आपके लिए। इस वीडियो को देखने के बाद आगे हम गुप्त वंश की भी चर्चा करेंगे, लेकिन वो चीजें आपको तभी समझ में आएंगी जब पहले हम इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस लेक्चर की कंप्लीट पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिलेगी। आप वहां पे जाके पीडीएफ डाउनलोड कीजिए, नोट्स बनाने की आपको जरूरत नहीं है, वहीं से रिवाइज कीजिए वीडियो देखने के बाद। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो रटना नहीं है, बिल्कुल सीक्वेंस में पढ़ना है और एक कहानी की तरह हमें चीजें याद रखनी है। तो क्या हुआ था, मौर्य काल के पतन के बाद मगध छोटे-छोटे टुकड़ों में बंट गया था और कोई भी योग्य शासक नहीं रहा था, जिस कारण भारत पर कई विदेशी आक्रमणकारियों ने हमला किया। उनमें से कुछ थे जिनके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। मौर्य काल के बाद भारत पर चार प्रमुख विदेशी आक्रमण हुए जो कि निम्नलिखित है। पहला था इंडो ग्रीक, दूसरा शक, फिर तीसरे पहलव और चौथा कुषाण। ये पल्लव अलग है दोस्तों और पहलव ये अलग है, ठीक है, ये विदेशी थे। तो हम एक एक की यहाँ पे चर्चा करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इंडो ग्रीक ये कौन थे, कहाँ से आए थे, क्या क्या इनके बारे में हम सब, सब कुछ यहाँ पे देखेंगे। इंडो ग्रीक को दोस्तों हम बोलते हैं हिंद यूनानी, ठीक है। मौर्यों के बाद यूनानी बैक्ट्रिया से भारत आए थे। ये बैक्टीरिया कहाँ पड़ता है दोस्तों? ये बैक्टीरिया नहीं है, यह बैक्ट्रिया। ये पड़ता है हमारा अफगानिस्तान के ऊपरी ऊपरी हिस्से को उस टाइम पे बैक्ट्रिया बोला जाता था। तो भारत पर आक्रमण करने वाला सबसे पहला ग्रीक आक्रमण आक्रमणकारी कौन था? ये थे डेमेट्रियस। नाम याद रखिए, पहले आक्रमणकारी जो ग्रीस से आए थे वो थे डेमेट्रियस प्रथम। बैक्ट्रिया में विरोध होने के कारण नए क्षेत्र की इच्छा में यूकेटाइडस ने भी भारत पर आक्रमण किया। ये दो नाम आपको याद रखने हैं, बार बार रिवाइज करोगे आपको याद हो जाएंगे। कहीं पे नोट्स नोट बना लीजिए, इनको लिख लीजिए, या पीडीएफ के अंदर आपको सब कुछ मिलेगा दोस्तों, आपको ज्यादा जरूरत नहीं है। तो कौन थे? यूकेटाइडस।
भारत में इसी प्रकार भारत में दो कुलों का शासन स्थापित हुआ। पहला कौन था? ये डेमेट्रियस प्रथम और दूसरे यूकेटाइडस। तो जो डेमेट्रियस वंश था, इसकी राजधानी कहाँ थी? साकल, जिसको आज के टाइम में क्या बोलते हैं? सियालकोट। ये पाकिस्तान में पड़ता है। दूसरे यूकेटाइडस वंश, इसकी राजधानी क्या थी? तक्षशिला, ये भी आज के टाइम में पाकिस्तान में पड़ता है। तो डेमेट्रियस जो था, उस वंश की राजधानी साकल थी। इस वंश का सबसे प्रतापी शासक मिनांडर था। मिनांडर जिसके बारे में हमने पिछली वीडियो में भी पढ़ा था, जिसने बौद्ध ग्रहण वो कर लिया था, बौद्ध धर्म को ग्रहण कर लिया था। बौद्ध साहित्य में इन्हें क्या कहा गया है? मिलिंद कहा गया है। क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों कि मिलिंद किसको किसको कहा गया है बौद्ध साहित्यों के अंदर? ये मिनांडर को कहा गया है। इसने शुंग शासक पुष्यमित्र शुंग पर आक्रमण किया था, लेकिन ये हार गया था। हमने ये डिस्कस कर लिया था पिछली वीडियो में। बौद्ध ग्रंथों ग्रंथों में मिनांडर के बौद्ध भिक्षु एक थे नागसेन, उसके साथ वाद विवाद के उपरांत बौद्ध धर्म का अनुयायी बनने की कथा बताई गई है कि नागसेन थे एक बौद्ध भिक्षु, उनके साथ वाद विवाद करने के बाद इन्होंने बौद्ध धर्म को ग्रहण किया था। दूसरा था दोस्तों यूकेटाइडस वंश, इसकी राजधानी तक्षशिला थी। इस वंश का सबसे प्रतापी शासक कौन था? एंटियालकिड्स। ये पूछा गया क्वेश्चन है कि एंटियालकिड्स कौन से वंश का एक शासक था? ये यूकेटाइडस वंश के शासक थे। इसने शुंग शासक भागभद्र के विदिशा स्थित, विदिशा में स्थित दरबार में अपने एक राजदूत को भेजा था। उनका नाम क्या था? हेलियोडोरस। हेलियोडोरस जिसने विदिशा में एक गरुड़ स्तंभ स्थापित किया। इसी गरुड़ स्तंभ से हमें यह पता चलता है कि हेलियोडोरस ने स्वयं भागवत धर्म को ग्रहण किया था। दोस्तों, इस लेक्चर के अंदर जो भी हम लाइन बोल रहे हैं, एक एक लाइन के अंदर क्वेश्चन छिपा हुआ है। सिर्फ वही चीजें हम डिस्कस करते हैं जो एग्जाम ओरिएंटेड है, जहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं बार बार। आगे देखते हैं दोस्तों, यूनानी संपर्क का प्रभाव, कि क्या प्रभाव पड़ा भारतीयों पर और भारतीयों का यूनानियों के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा था। तो एक एक करके डिस्कस करते हैं। देखिए, ज्योतिष के क्षेत्र में भारतीयों ने यूनानियों से बहुत कुछ सीखा। सबसे पहला क्या, ज्योतिष के क्षेत्र में नक्षत्र को देखकर भविष्य बताने की कला भी भारतीयों ने कहां से सीखी है? यूनानियों से ही सीखी है। दूसरा है, सिक्के बनाने की कला में भी भारतीयों ने यूनानियों से बहुत कुछ सीखा। जो सिक्के बना, बनाते थे यूनानी, उससे भारतीयों ने बहुत कुछ सीखा। यूनानियों ने ही सबसे पहले सोने के लिखित सिक्के चलाए थे। किसने चलाए थे? यूनानियों ने सोने के लिखित सिक्के, जिन पर एक और राजाओं की तथा दूसरी ओर देवताओं या कोई अन्य आकृति होती थी। यूनानियों पर भी पर भी भारत का प्रभाव पड़ा, अकेले भारतीयों पर ही नहीं, यूनानियों पर भी कुछ प्रभाव पड़ा। कई यूनानी राजाओं ने भारतीय धर्म को अपनाया। हेलियोडोरस नामक राजदूत जो हमने डिस्कस किया, उसने भागवत धर्म को ग्रहण किया था। मिनांडर ने बौद्ध धर्म अपनाया था। तपस्या व योग की क्रियाएं भारतीय यूनानियों ने कहां से सीखी थी? वो भारतीयों से ही सीखी थी। मेडिटेशन वगैरह, तप वगैरह, योग वगैरह, ये सारी क्रियाएं यूनानियों ने भारतीयों से ही सीखी थी। अब ये खत्म हुआ, अगला आता दोस्तों हमारा शक आक्रमण। शकों के बारे में पढ़ते हैं।
यूनानियों के बाद मध्य एशिया से शकों ने भारत पर आक्रमण किया। कहां से आए थे? ये मध्य एशिया से आए थे। शक राजाओं को क्षत्रप कहा जाता था। याद रखना, ये भी पूछा हुआ क्वेश्चन है कि क्षत्रप किसको कहा गया है? ये शक राजाओं को कहा गया है। ये भारत में आकर मेनली पांच जगहों पर बसे थे। वो कौन कौन सी थी? कंधार, तक्षशिला, मथुरा, उज्जैन और नासिक। ठीक है, तो कंधार का ज्यादा कुछ समय वर्णन मिलता नहीं है, इतिहासकारों के द्वारा कुछ खास बातें बताई नहीं गई है। तो जो जो बातें बताई गई हैं सिर्फ हम वही डिस्कस करेंगे जो हमारे एग्जाम ओरिएंटेड है। पहला तक्षशिला, इस शाखा के एक शासक थे जिनका नाम था एजली सेज। एजली सेज ने क्या किया था? सिक्कों पर भारतीय देवी लक्ष्मी का चित्र अंकित किया था। किसने किया था भारतीय देवी लक्ष्मी का चित्र अंकित? वो किया था एजली सेज ने। अगला मथुरा के बारे में पढ़ते हैं। सत्तावन ईस्वी पूर्व उज्जैन के एक स्थानीय राजा ने मथुरा के शक शासक को पराजित कर दिया और विक्रमादित्य की उपाधि धारण की। ये एक उपाधि होती थी दोस्तों जो एक राजा धारण करता था। तो सत्तावन ईस्वी पूर्व क्या हुआ, एक स्थानीय शासक थे, उन्होंने मथुरा के शक शासक को पराजित कर दिया और विक्रमादित्य की उपाधि धारण की। इसी के उपलक्ष्य में उसने सत्तावन ईस्वी में विक्रम संवत नामक कैलेंडर की शुरुआत की। विक्रम संवत जो काफी बार पूछा गया क्वेश्चन है कि इसकी शुरुआत कब हुई थी, ये सत्तावन ईस्वी में हुई थी। ठीक है, आगे देखते हैं नासिक के शक शासक। इस शाखा का सबसे प्रसिद्ध शासक नेहपान था, जिसका डिस्कशन हमने पिछले वीडियो में भी किया था। नेहपान, इसने सातवाहनों से महाराष्ट्र में एक बड़ा भूभाग छीन लिया था, परंतु सातवाहन शासक जो गौतमी पुत्र सातकर्णी थे, इन्होंने इसे पराजित कर दिया। इसके प्रमाण हमें नासिक के जुगल थंबी से मिले सिक्कों से प्राप्त होते हैं। जो प्रमाण कहाँ से मिले हैं? जुगल थंबी नाम की जगह से सिक्के प्राप्त हुए, लगभग आठ हजार के आसपास सिक्के वहां से प्राप्त हुए थे। तो वहीं से पता चलता है कि नेहपान को किसने हराया था? गौतमी पुत्र सातकर्णी ने हराया था। आगे देखते हैं उज्जैन के शक शासक। सबसे प्रतापी शासक रुद्र दमन थे। किस, कहां से? उज्जैन के शक शासक से सबसे प्रतापी कौन थे? रुद्र दमन। रुद्र दमन की उपलब्धियों का वर्णन कहां से मिलता है? गुजरात के जूनागढ़ अभिलेख से मिलता है, जो कि संस्कृत भाषा में लिखा गया प्रथम अभिलेख था। दोस्तों इस बॉक्स के अंदर केवल तीन लाइनें लिखी हैं और तीनों लाइनों में जो क्वेश्चन छिपे हुए हैं ना, ये काफी सारे एग्जाम में पूछे गए हैं। पहला कि रुद्र दमन जो थे वो किस मतलब वंश से बिलोंग करते थे? ये शक वंश से बिलोंग करते थे, ये शक शासक थे। रुद्र दमन की उपलब्धियां कहां से मिलती हैं उनका वर्णन ये जूनागढ़ अभिलेख से मिलता है। तीसरा के संस्कृत भाषा में लिखा गया प्रथम अभिलेख कौन सा था? यही था रुद्र दमन का जूनागढ़ अभिलेख। तो काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखिएगा। आगे देखते हैं, इसी अभिलेख से हमें पता चला है कि गुजरात के सौराष्ट्र में जो सुदर्शन झील है उसको किसने बनवाया? चंद्रगुप्त मौर्य ने बनवाया था, जिसका पुनर्निर्माण रुद्रदमन ने करवाया था। ये भी दोनों क्वेश्चन पूछे गए हैं कि किसने बनवाई थी वो झील और पुनर्निर्माण किसने करवाया था, काफी इंपॉर्टेंट है। इस वंश का अंतिम शासक कौन था? रुद्र सिंह तृतीय, जिसे गुप्त शासक चंद्रगुप्त द्वितीय ने पराजित कर दिया था और इसको पराजित करके इसने भी क्या किया था? विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। ठीक है दोस्तों, तो शकों के बारे में हमने, हमने पढ़ा। आगे देखते हैं पहलव वंश।
ये मध्य एशिया के ईरान से आए थे। पहलव जो थे कहां से आए थे? ईरान से आए थे। भारत में इस वंश का प्रथम शासक मेथ्रीडेट्स था। मेथ्रीडेट्स किस वंश का था? पहलव वंश। जबकि सबसे महत्वपूर्ण शासक कौन थे? गोंडा फर्नीज। गोंडा फर्नीज पहलव वंश के महत्वपूर्ण शासक थे। गोंडा फर्नीज ने तक्षशिला को अपनी राजधानी बनाया। इसके शासनकाल की जानकारी तख्त ए बही अभिलेख से मिलती है। कौन सा? तख्त ए बही, जो कि पेशावर से मिला था। इसी के शासनकाल में ईसाई धर्म प्रचारक सेंट थॉमस भारत आया था। सेंट थॉमस दोस्तों, ये कौन था? पहला ईसाई धर्म प्रचारक था जो भारत आया था, सेंट थॉमस, याद रखिए। बस इसके बारे में इतनी जानकारी हमें मिलती है और यही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है पहला वंश की, हमारे एग्जाम से रिलेटेड जो भी है। आगे कुषाण वंश। आज के लेक्चर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यहीं से स्टार्ट हो रहा है, कुषाण वंश। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों, ढेरों क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो जो कुषाण थे दोस्तों, वो मध्य एशिया में पश्चिमी चीन के यूची जाति से थे। कौन सी जाति से? यूची जाति से। लगभग एक सौ पैंसठ ईस्वी पूर्व पश्चिम चीन से खदेड़े जाने के बाद इनकी एक शाखा अफगानिस्तान चली गई थी। कहाँ चली गई थी? अफगानिस्तान चली गई थी। दूसरी शाखा तिब्बत आ गई थी। इसी दूसरी शाखा ने भारत पर आक्रमण किया, कौन सी? जहां जो ये तिब्बत में आ गई थी। कुषाण वंश का संस्थापक कुजुल कैडफिसस था। इसको कैडफिसस भी बोलते हैं, कहीं कहीं पे कैटफिसस भी इसका नाम दर्शाया गया है। तो नाम, नाम ध्यान रखना दोस्तों, कुजुल कैडफिसस। कौन से वंश का संस्थापक था? कुषाण वंश का। इसके बाद अगला शासक बना विम कैडफिसस, और यही दोस्तों माना जाता है कि कुषाण वंश के वास्तविक संस्थापक थे विम कैडफिसस। इसने भारत के गंधार, पंजाब, मथुरा क्षेत्र पर आक्रमण करके उसे अपने अंदर मिला लिया था, वहां पे अधिकार कर लिया था। सबसे बड़ी बात दोस्तों, ये शैव धर्म को मानता था। कौन से धर्म को? शैव धर्म को। कौन? विम कैडफिसस। इसने तांबे की मुद्रा में एक तरफ शिव, नंदी और त्रिशूल तथा दूसरी तरफ महावेश्वराय शब्द अंकित किया है। ध्यान रखना दोस्तों, शैव धर्म का अनुयायी था। एक तरफ तांबे की जो मुद्रा थी उसके एक तरफ शिव, नंदी और त्रिशूल, दूसरी तरफ महेश्वर शब्द को अंकित इन्होंने करवाया था। अब इसके बाद आए दोस्तों कनिष्क। कनिष्क के बारे में पढ़ते हैं, यहीं से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे प्रसिद्ध राजा कौन था कुषाण वंश का? वो था कनिष्क। इसने अठहत्तर ईस्वी में अपना राज्याभिषेक करवाया। इसी उपलक्ष्य में कनिष्क द्वारा क्या चलाया गया? शक संवत चलाया गया। कनिष्क के द्वारा क्या चलाया गया दोस्तों? शक संवत अठहत्तर ईस्वी में अपने राज्याभिषेक जब उन्होंने करवाया था उसके उपलक्ष्य में। कनिष्क की राजधानी क्या थी? पुरुषपुर। हर लाइन में क्वेश्चन छिपा दोस्तों, कदम कदम पे क्वेश्चन देखने को मिलेगा। कनिष्क की राजधानी थी पुरुषपुर। कनिष्क के समय कश्मीर में कुंडलवन में चौथी बौद्ध संगीति हुई थी, यह भी काफी इंपॉर्टेंट है। इसी के समय बौद्ध धर्म जो था वो हीनयान और महायान दो शाखाओं में बंट गया था। इनमें क्या डिफरेंस था हमने डिस्कस कर लिया था जब हमने बुद्ध धर्म पढ़ा था। कनिष्क के समय में ही मथुरा कला और गंधार कला का जन्म हुआ था। कनिष्क बौद्ध धर्म की महायान शाखा का अनुयायी था।
सर्वाधिक सोने के सिक्के कनिष्क के शासनकाल में ही जारी किए गए थे। किसके शासनकाल में? ये क्वेश्चन काफी बार पूछा गया दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट है कि सर्वाधिक शुद्ध सोने के सिक्के कनिष्क के शासनकाल में जारी किए गए थे। क्यों? क्योंकि उस समय हिंदकुश जो पर्वत था अफगानिस्तान वाले एरिया में उत्तरी तरफ, उसके पास सोने की खानों का पता चला था, इसलिए सबसे शुद्ध सोने के सिक्के कनिष्क के काल में जारी किए गए थे। अब कनिष्क के दरबार में काफी सारे विद्वान रहते थे, उनमें से प्रमुख कौन कौन से थे उनके बारे में देख लेते हैं। पार्श्व, वसुमित्र, अश्वघोष, नागार्जुन एवं चरक। काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। कनिष्क का राजकवि कौन था? अश्वघोष थे। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि कनिष्क के राजकवि कौन थे? अश्वघोष। इन्होंने बुद्ध चरित लिखी थी। बुद्ध चरित किन्होंने लिखी थी? अश्वघोष ने। नागार्जुन कौन थे? नागार्जुन एक बौद्ध आचार्य थे। इन्होंने शून्यवाद दर्शन का प्रतिपादन किया और इसीलिए इनको क्या बोला जाता है? भारत का आइंस्टीन इनको बोला जाता है। किसको? नागार्जुन को। ये क्वेश्चन भी काफी बार पूछा गया है। वसुमित्र भी एक बौद्ध आचार्य थे। इन्होंने महाविभाषा शास्त्र लिखा है। क्या लिखा है? महाविभाषा शास्त्र। इस ग्रंथ की इन्होंने रचना की है। चरक एक आयुर्वेद आचार्य थे जिन्होंने चरक संहिता नामक चिकित्सा ग्रंथ की रचना की है। चरक संहिता के अंदर दोस्तों काफी सारी बीमारियों को जड़ से उखाड़ फेंकने के तरीके इन्होंने लिखे थे जो पुराने टाइम में यूज होते थे और उन तरीकों का यूज आज के टाइम में भी आयुर्वेदा में हो रहा है। आगे देखते हैं दोस्तों, आगे है सिल्क रूट। सिल्क रूट के बारे में पढ़ते हैं। ये सिल्क रूट था क्या? ये एक्चुअल में जो चीन ने सिल्क का उत्पादन स्टार्ट कर दिया था और ये जो चीन के रेशम व्यापार को यूरोप, ईरान तथा मध्य एशिया से जोड़ता था। ये मार्ग जो रेशम मार्ग जिसको बोलते हैं, ये क्या था? जो चीन के अंदर सिल्क पैदा होती थी उसको यूरोप, ईरान और मध्य एशिया से जोड़ने वाला मार्ग क्या कहलाता था? Silk route. काफी अच्छी सारी कमाई यहाँ से होती दोस्तों चाइना वालों की, क्योंकि सिल्क के उत्पादन को ये मतलब एक्सपोर्ट करते थे सिल्क को उसी मार्ग से। और ये जो मार्ग था ये दक्षिण भाग हिंद महासागर से होकर गुजरता था। इसका दक्षिणी भाग कहाँ से गुजरता था? हिंद महासागर से। और उत्तरी भाग इसका कश्मीर तथा हिंदू कुश जो पर्वत अफगानिस्तान की सीमा पर है वहां से होकर गुजरता था। ठीक है, तो उस टाइम पे शासन शासन किसका था? कनिष्क का था। तो कनिष्क ने क्या किया? कनिष्क को भी लगा कि वो तो अच्छी खासी कमाई कर रहे हैं बहुत ज्यादा उत्पादन के कारण, और सिल्क एक ऐसी चीज थी जिसको बेचकर मतलब मुनाफा बहुत ज्यादा होता था। तो कनिष्क ने रेशम मार्ग पर अधिकार कर लिया था तथा इस मार्ग से होने वाले व्यापार पर कनिष्क टैक्स वसूलता था, वो कर वसूलता था, जो कि इसकी अर्थव्यवस्था का सबसे बड़ा स्रोत था। देखिए दोस्तों, सिर्फ टैक्स टैक्स इतना आ जाता था उस रूट से कि यही सबसे बड़ा उसकी अर्थव्यवस्था का स्रोत था। आगे क्या हुआ? कनिष्क की मृत्यु के बाद उसके उत्तराधिकारी योग्य नहीं थे जो बाद में आए, जिस कारण इसके छोटे छोटे सामंत अलग होने लगे। इस वंश की अंतिम शासक जो थे उनको वासुदेव के रूप में जाना जाता है। मान, मानते हैं कि वासुदेव इस वंश के अंतिम शासक थे।
इसी वंश के सामंतों ने आगे चलकर फिर क्या किया? गुप्त वंश की स्थापना की। तो गुप्त वंश की स्थापना किसने की थी? जो कुषाण वंश के अंतिम बचे हुए सामंत लोग होते थे, उन्होंने आगे चलकर गुप्त वंश की स्थापना की थी। तो चलिए दोस्तों, हमने क्या किया, हमने चारों जो आक्रमण हुए थे विदेशी उनके बारे में बिल्कुल डिटेल में पढ़ा। टेलीग्राम पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। अब देखते हैं कुछ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि प्रीवियस ईयर पिछले सालों में पूछे गए हैं। तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि कौन सा महानतम कुषाण शासक था जिन्होंने बौद्ध धर्म को ग्रहण किया था? ये थे कनिष्क। कनिष्क की राजधानी कौन सी थी? ये पुरुषपुर थी। शक संवत का प्रारंभ किस सम्राट के शासनकाल में अठहत्तर ईस्वी में हुआ था? ये थे कनिष्क। प्राचीन भारत में निम्न में से किसने नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए थे? ये शक राजा रुद्रदमन द्वारा चलाए गए थे, नियमित रूप से सोने के सिक्के। पुरुषपुर किसका दूसरा नाम है? पुरुषपुर दोस्तों पेशावर का दूसरा नाम है जो कि पाकिस्तान में पड़ता है। कनिष्क के समकालीन कौन थे? ये थे नागार्जुन, अश्वघोष और वसुमित्र। कुछ और भी थे लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन यही पूछा गया है। अब ऑप्शन दे दिया जाएगा दोस्तों आपको और क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि बताइए इनमें से कौन कनिष्क के समकालीन था, तो इस टाइप का यहाँ से क्वेश्चन बनता है। भारत में स्वर्ण, प्रथम स्वर्ण मुद्राएं किसके द्वारा चलाई गई थी? सबसे पहले सोने की मुद्राएं किन्होंने चलाई थी? हिंद ग्रीक, हिंद यूनानियों ने चलाई थी, जिनको इंडो ग्रीक भी बोला जाता है। भारतीयों के लिए महान रेशम मार्ग किसने आरंभ करवाया था? तो ये करवाया था कनिष्क ने, जो अभी अभी डिस्कस किया हमने। चरक और नागार्जुन किसके दरबार की शोभा थे? ये कनिष्क के दरबार में रहते थे, चरक और नागार्जुन। इनको किसे भारत का आइंस्टीन कहा जाता है? नागार्जुन को ही भारत का आइंस्टीन कहा जाता है। तो चलिए दोस्तों, हमने कंप्लीट टॉपिक डिस्कस कर लिया है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करिए और कमेंट करके अगर आपका कोई सजेशन है वो बता सकते हो। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके जितने भी पीडीएफ हमने वहां पे अपलोड की है वो सारी आपकी काम की है। तो ठीक है दोस्तों, पढ़ाई करते रहिए, खुश रहिए। Thank you very much. आगे देखते हैं दोस्तों, आगे है सिल्क रूट। सिल्क रूट के बारे में पढ़ते हैं। ये सिल्क रूट था क्या? ये एक्चुअल में जो चीन ने सिल्क का उत्पादन स्टार्ट कर दिया था और ये जो चीन के रेशम व्यापार को यूरोप, ईरान तथा मध्य एशिया से जोड़ता था। ये मार्ग जो रेशम मार्ग जिसको बोलते हैं, ये क्या था? जो चीन के अंदर सिल्क पैदा होती थी उसको यूरोप, ईरान और मध्य एशिया से जोड़ने वाला मार्ग क्या कहलाता था? Silk route. काफी अच्छी सारी कमाई यहाँ से होती है दोस्तों चाइना वालों की, क्योंकि सिल्क के उत्पादन को ये मतलब एक्सपोर्ट करते थे सिल्क को उसी मार्ग से। और ये जो मार्ग था ये दक्षिण भाग हिंद महासागर से होकर गुजरता था। इसका दक्षिणी भाग कहाँ से गुजरता था? हिंद महासागर से। और उत्तरी भाग इसका कश्मीर तथा हिंदू कुश जो पर्वत अफगानिस्तान की सीमा पर है वहां से होकर गुजरता था। ठीक है, तो उस टाइम पे शासन, शासन किसका था? कनिष्क का था। तो कनिष्क ने क्या किया, कनिष्क को भी लगा कि वो तो अच्छी खासी कमाई कर रहे हैं बहुत ज्यादा उत्पादन के कारण, और सिल्क एक ऐसी चीज थी जिसको बेचकर मतलब मुनाफा बहुत ज्यादा होता था। तो कनिष्क ने रेशम मार्ग पर अधिकार कर लिया था तथा इस मार्ग से होने वाले व्यापार पर कनिष्क टैक्स वसूलता था, वो कर वसूलता था, जो कि इसकी अर्थव्यवस्था का सबसे बड़ा स्रोत था। देखिए दोस्तों, सिर्फ टैक्स टैक्स इतना आ जाता था उस रूट से कि यही सबसे बड़ा उसकी अर्थव्यवस्था का स्रोत था।
आगे क्या हुआ, कनिष्क की मृत्यु के बाद उसके उत्तराधिकारी योग्य नहीं थे जो बाद में आए, जिस कारण इसके छोटे-छोटे सामंत अलग होने लगे। इस वंश के अंतिम शासक जो थे उनको वासुदेव के रूप में जाना जाता है। मान, मानते हैं कि वासुदेव इस वंश के अंतिम शासक थे। इसी वंश के सामंतों ने आगे चलकर फिर क्या किया, गुप्त वंश की स्थापना की। तो गुप्त वंश की स्थापना किसने की थी? जो कुषाण वंश के अंतिम बचे हुए सामंत लोग होते थे, उन्होंने आगे चलकर गुप्त वंश की स्थापना की थी। तो चलिए दोस्तों, हमने क्या किया, हमने चारों जो आक्रमण हुए थे विदेशी उनके बारे में बिल्कुल डिटेल में पढ़ा। टेलीग्राम पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। अब देखते हैं कुछ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि प्रीवियस ईयर पिछले सालों में पूछे गए हैं। तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि कौन सा महानतम कुषाण शासक था जिन्होंने बौद्ध धर्म को ग्रहण किया था? ये थे कनिष्क। कनिष्क की राजधानी कौन सी थी? ये पुरुषपुर थी। शक संवत का प्रारंभ किस सम्राट के शासनकाल में अठहत्तर ईस्वी में हुआ था? ये थे कनिष्क। प्राचीन भारत में निम्न में से किसने नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए थे? ये शक राजा रुद्रदमन द्वारा चलाए गए थे, नियमित रूप से सोने के सिक्के। पुरुषपुर किसका दूसरा नाम है? पुरुषपुर दोस्तों पेशावर का दूसरा नाम है जो कि पाकिस्तान में पड़ता है। कनिष्क के समकालीन कौन थे? ये थे नागार्जुन, अश्वघोष और वसुमित्र। कुछ और भी थे लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन यही पूछा गया है। अब ऑप्शन दे दिया जाएगा दोस्तों आपको और क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि बताइए इनमें से कौन कनिष्क के समकालीन था, तो इस टाइप का यहाँ से क्वेश्चन बनता है। भारत में स्वर्ण प्रथम स्वर्ण मुद्राएं किसके द्वारा चलाई गई थी? सबसे पहले सोने की मुद्राएं किन्होंने चलाई थी? हिंद ग्रीक, हिंद यूनानियों ने चलाई थी, जिनको इंडो ग्रीक भी बोला जाता है। भारतीयों के लिए महान रेशम मार्ग किसने आरंभ करवाया था? तो ये करवाया था कनिष्क ने, जो अभी अभी डिस्कस किया हमने। चरक और नागार्जुन किसके दरबार की शोभा थे? ये कनिष्क के दरबार में रहते थे, चरक और नागार्जुन। इनको किसे भारत का आइंस्टीन कहा जाता है? नागार्जुन को ही भारत का आइंस्टीन कहा जाता है। तो चलिए दोस्तों, हमने कंप्लीट टॉपिक डिस्कस कर लिया है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करिए और कमेंट करके अगर आपका कोई सजेशन है वो बता सकते हो। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके जितने भी पीडीएफ हमने वहां पे अपलोड की हैं वो सारी आपकी काम की हैं। तो ठीक है दोस्तों, पढ़ाई करते रहिए, खुश रहिए। Thank you very much.